देश की हालत आपको दिख रही है देश में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है आप से नहीं चुपाया जाज़ा और जब से बीजेपी की सरकार आई है तब से देश में नफरत और क्रोध बढ़ता जा रहा है सही है आपको लग रहा है कि नफरत और क्रोध देश में बढ़ता ही जा रहा है सही है नफरत किसको होती है बाईयों और बेहनों नफरत डर का एक रूप है जिसको डर होता है उसी के दिल में नफरत पैदा होती है जो डरता नहीं है जो डरता नहीं है जिसको डर नहीं होता है उसके दिल में नफरत पैदा नहीं होती है तो बाईयों और बेहनों जब हम कहते हैं हिंदुस्तान में नफरत बढ़ रही है उसी बात को दूसरे तरीके से कहना कि हिंदुस्तान में डर बढ़ता जा रहा है किस चीज का डर भविश्य का डर महंगाई का डर बेरोजगारी का डर ये बढ़ता जा रहा है और इसके कारण हिंदुस्तान में नफरत बढ़ती जा रही है और नफरत से क्या होता है नफरत से लोग बढ़ते हैं देश बढ़ता है और देश कमजोर होता है बीजेपी और आलेसस के नेता देश को बाढ़ते है और जान मूच कर जान मूच कर देश में भाई पैदा करते हैं लोगों को डराते हैं और नफरत पैदा करते हैं अब सवाल उठता है ये किस के लिए करते हैं और क्यूं करते हैं फाइदा इस डर का इस नफरत का फाइदा किस को मिल रहा है बाई और बेनों क्या इस जर का फाइदा नफरत का फाइदा हिंदुस्तान के गरीब आदमी को मिल रहा है पिछले आठ सालों में आप मुझे बता दीजिए हिंदुस्तान के गरीब आदमी को, किसान को, मजदूर को, छोटे दुकानदार को नरेंद्र मोदी जी इसकी सरकान ने क्या फाइदा लिए पूरा का पूरा फाइदा दर और नफरत का फाइदा हिंदुस्तान के दो उद्योग पती उठा रहे हैं आप बाव की उद्योग पतियों से भी पूछ लो वो भी आपको बताएंगे कि पिछले आठ साल में हमारा कोई फाइदा नहीं हुआ सिरफ दो भी अक्तियों का फाइदा हुआ है और देखने को मिल रहा है चाहे एरपोर्ट हो, चाहे पोर्ट हो, सडके हो सब कुछ सेलफोन तेल सब कुछ इनी दो व्यक्तियों के हाथ में जा रहा है मीडिया देश को डराती है नफरत पैदा होता है और पूरा पूरा फाइदा वीजेपी दो लोगों को दे रहे है अब देखिए नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की नोट बंदी से गरीबों का फाइदा हुआ गरीबों के जेब से पैसा निकाला गरीबों को कहा दाले धन के खिलाब लड़ाई है और पिर कुछी महीनों पाद आपने देखा कि जो आपके जेब में से पैसा निकाला गया था लाकों करोर रुपे देश के सबसे बड़े उद्योग पतियों का कर्दा माफ किया किसान का कर्दा माफ नहीं करेंगे किसान के खिलाफ तीन काले कानून लाएंगे कहेंगे कि ये कानून किसानों के फाइदे के लिए है अगर किसानों के फाइदे के लिए है तो पूरे देश में किसान क्यूं खड़ा है सरकों पे क्यूं उत्रा है और आपके खिलाफ क्यों खड़ा है ये तीन कानून किसानों के लिए नहीं थे ये तीन कानून उन्हीं दो उद्योगपतियों के लिए थे और हिंदुस्तान के किसान को ये बात एक दम समझ आ गई इसलिए हिंदुस्तान का कानून, हिंदुस्तान का किसान सड़क पे आके खड़ा हो गया और उसने नरेंद्र मोदी जी को अपनी शक्ती दिफा दिए और जब नरेंद्र मोदी जी को पता लगा कि हिंदुस्तान के किसान की शक्ती मेरे खिलाफ खड़ी है तो नरेंद्र मोदी जी ने वहीं कानून रद करनी है यही बात जी एस्टी के साथ हुए है कॉंग्रिस पार्टी एक दूसरी जी एस्टी लाना चाहती है बीजेपी ने जी एस्टी को बदला पांच अलग अलग टैक्स और जबर्दस चोट जो चोटे दुकांदार हैं स्मॉल और मीडियम साइज बिजनस वाले हैं मजदूर हैं इसान हैं उन पर चोट मजदूर हैं और आज हालत क्या है और यहाँ इस स्केश से बोलने आँ यह बोलना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है मगर आज हिंदुस्तान की हाला यह है कि अगर देश चाहता भी है तो देश अपने युवाओं को रोजगार नहीं दे पाएगा क्यों भाईयों और बेहनों देश को रोजगार ये दो उद्योग पती नहीं देते हैं देश को रोजगार स्मॉल और मीडियम बिसनस वाले देते हैं देश को रोजगार खिसान देते हैं और इन लोगों की रीड की हटी नरेंदर मोधी जी ने तोड़ दी है तो आज जो इस देश को रोजगार दे सकते थे वो इस देश को रोजगार नहीं दे सकते और बेरोजगारी जो आज आपको बेरोजगारी दिख रही है वो आने वाले समय में और भी बढ़ेगी एक तरफ आपको बेरोजगारी की चोट लग रही है और दूसरी तरफ नहेंगाई मेरे पास आक रहे हैं 2014 में LPG का सिलिंडर 410 रुपे का था आज 1050 रुपे का है पेट्रोल 70 रुपे लीटर आज तक्रिबन 100 रुपे लीटर डीजल 55 रुपे लीटर आज 90 रुपे लीटर सरसों का तेल 90 रुपे लीटर आज 200 रुपे लीटर दूद 32 रुपे लीटर आज 60 रुपे लीटर आटा 22 रुपे लीटर आज 40 रुपे लीटर केजी तो एक तरफ आपको बेरोजगारी से चोट लग रही है और दूसरी करफ सबर्दस महंगाई भाई और बेहनों हिंदुस्तान में ऐसी महंगाई कभी नहीं देखी नरेंद्र मोदी जी कहते थे 70 साल में क्या किया कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल में कॉंग्रेस पार्टी ने पार्टी महंगाई हिंदुस्तान को नहीं दिखाई तो हिंदुस्तान हिंदुस्तान का आम नागरिक बहुत मुश्किल में है बहुत दर्द सहरा है और जब विपक्ष न बातों को पार्लमेंट में उठाना चाहती है तो नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार विपक्ष को पार्लमेंट में बोलने नहीं दी चाहे किसानों का मुद्धा हो चाहे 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 ना का आक्रमन जो हुआ है उसकी बात करना चाहे बेरोज़गारी की बात करना चाहे महिंगाई की बात करना चाहे हम नहीं कर सकते पार्लिमंट में नहीं कर सकते और आप देखिए यहां हमारे मीडिया के मित्र है इनका काम जो जन्ता के मुद्धे हैं उनको उठाने का होता है मगर यह भी अपना काम नहीं करते है चौपिस घंटा यह कैसे करेंगे यह मीडिया उन्हीं तो उद्योग पतियों का मीडिया है पूरा का पूरा मीडिया उन्हीं दो उद्योग पतियों के हाथ में है तो सचाई कैसे दिखेगी सचाई कैसे सुनाई देगी और जन्ता को जन्ता को सब मालुम है जन्ता घर में टीवी ओन करती है और जन्ता जानती है ये टीवी किसका है और टीवी किसके लिए काम कर रहा है टीवी दो उद्योग पतियों का है अखबार दो उद्योग पतियों के हैं और ये दो उद्योग पती नरेंद्र मोदीज के लिए 24 गंटा काम करते हैं और नरेंद्र मोदीजी इनके लिए 24 गंटा काम करते हैं देश में महिंगाई और देश का पूरा का पूरा धन दो उद्योग पतियों के हाथ में एक तरफ मीडिया का कंट्रोल दूसरे तरफ प्रधान मंत्री पे कंट्रोल अभी किसी ने कहा नरेंद्र मोधी जी प्रधान मंत्री हैं मदर मैं आपको एक गैरंटी दे सकता हूँ नरेंद्र मोधी जी प्रधान मंत्री हैं मगर उन दो उद्योग पत्नियों के समर्थन के बिना नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री नहीं हो सकता मीडिया के समर्थन के बिना बिना नरेंद्रमोधी प्रधानमंटी नहीं हो सब और जो हिंदुस्तान के इंस्टिउशन्स हैं चाहे मीडिया हो प्रेस हो चाहे हमारी जुडिश्री हो चाहे हमारा एलेक्शन कमिश्ण हो उन सब पर दबाव है उन सब पर सरकार आक्रमंट कर रही है तो यात्रा की क्या ज़रूरत है यात्रा की ये ज़रूरत है कि विपक्ष के सामने और कोई रास्ता ही नहीं है हमें सीधा जनता के बीच पे जाना पड़ेगा मीडिया हमारा नहीं सांसत में हम बोल नहीं सकते तो आप कॉंग्रेस पार्टी और बागी विपक्ष चे पास सिर्फ एक रास्ता है, जन्ता के बीच में जाकर उनको देश की सच्चाई बताना है, जो भी नरेंद्र मोधी जी के खिलाब काम करना चाहता है, चाहिक कोई भी हो, विपक्ष की पार्टी हो, एक्टिविस्ट हो, एंजीयों का कोई व्यक्ति हो, उस पर पूरा पूरा जबर्दस आकरमन होगा, ED, CPI, income tax, यह सब के सब लगा दिये जाते हैं, 55 गंटे, 55 गंटे, मुझे ED में वहाँ पे बठाया, मगर मैं एक बात समझाना चाहता हूँ, नरेंदर मोदी जी को, मैं आपकी ED से नहीं ड़ता हूँ, मुझे कोई फर्ट निपड़ता, आप 55 गंटे करो, 100 गंटे करो, 200 गंटे करो, 500 गंटे करो, 5 साल करो, कोई फर्ट निपड़ता मुझे, यह हमारा जो संविधान है, जो इस देश की आत्मा है, आज इसकी रक्षा करना, आज इसको बचाने का काम, हर हिंदुस्तानी नागरे को करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने यह नहीं किया, अगर हम आज नहीं खड़े हुए, तो फिर यह देश नहीं बचेगा, क्योंकि यह देश संविधान है, यह देश इस देश की जनता की आवाज है, यह देश इस देश की जनता क्या भविश्या है, यह देश दो उद्योग पतियों का नहीं है, यह देश हिंदुस्तान के गरीब लोगों का है, और आज दो हिंदुस्तान बन गए हैं, एक मजदूरों का, घरीबों का, किसानों का, बेरोज़गार युवाओं का, उस देश में कोई सपना नहीं देखा जा सकता, उस देश में अगर आप रोज़गार चाहते हो नहीं मिल सकता, अगर आप अपने बच्चों को कॉलेज युनिवर्सिटी में भेजना चाहते हो, आप नहीं कर सकते हो, उस देश में आपको अपना खून पसीना देना पड़ेगा, और खून पसीना देने के बाद आपको कोई फाइदा नहीं मिलेगा, और दूसरा देश, इसी हिंदुस्तान के अंदर, दो तीन, दश पंदरा होदियों पतियों का, अरब पतियों का, उसमें आप जो भी सपना देखना चाहते हो, देखना चाहते हो, जो भी आप चाहते हो आपको हिंदुस्तान में मिल जाए भाईयों और बहनों इन दो देशों में बीच में लड़ाई है नरेंद्र मौदी जी की विचारधारा कहती है कि देश को बाटना है और पूरा का पूरा फाइदा चुने हुए लोगों को देना है हमारी विचारधारा कहती है कि देश सबका है और देश की जनता जो अपना खून और पसीना देती है उसका फाइदा दो तीन उद्योग पतियों को नहीं मिलना चाहिए उसका फाइदा हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को गरीब को बेरोजदार दुबाओ को मिलना चाहिए यह फरक है और आपने आप चाहिए आप आज चले जाहिए और किसी भी छोटे दुकानदार से किसी भी मजदूर से किसी भी स्मॉलर मीडियम बिस्निस वाले से किसी भी किसान से पूछ लीजिए किया UPA के समय और आज के समय में क्या फरक है UPA के समय में 70,000 करोर रुपय UPA की सरकार ने हिंदुस्तान के किसानों को दिया फिना पूछे नरेंद्र मोदी जी ने 3 काले कानून दिए मज़़ूरों के लिए UPA सरकार ने एक एतिहासिक कानून मनरेगा दिया नरेंद्र मोदीजी ने पार्लिमेंट में कहा कि मनरेगा गरीबों पर अपमान और फिर आज आज उनको नरेगा देना पड़ रहा है क्योंकि अगर आज UPA का नरेगा नहीं होता हिंदुस्तान में आग लग जाती है जमीन अधिकरन बिल हम लाए लाकों करोर रुपे लाकों करोर रुपे हमने गरीब जलता को कॉम्पंसेश में जलता लाकों करोर रुपे अरब पती बना दिये पहले बिना पूचे किसान की जमीन चीन ली जाती नहीं हजारों एकर बिना पूछे एक मिनट में चीन लिया जाता था हमने काई ये गल्थ है हम कानून लाए नरेंद्र मोधी जी ने पहला काम उस कानून को रद करने की कोशिश चीन, ता पहला काम था यूपे अगे समय हमें आर्थिक प्रगती थी हम करोड़ों लोगों को हमने गरीबी से निकाला जितने लोगों को हमने 27 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला दस साल में 27 करोड़ लोग बोजंकादिकार मन्रेगा कर्दा माफी इन हुजारों से हमने 27 करोड़ लोगों को 10 साल में गरीबी सिकाला बाई और बेहनों पिछले 8 साल में नरेंद्र मोदी ने 23 करोड़ लोगों को वापिस गरीबी में डाल दिलिया तो जो हमने काम किया 10 साल में उनہे 8 साल में ख़स्प कर दिया और पर जाके भाशक देते हैं प्रगंटी की बात करते हैं New India की बात करते हैं Kerry omega इंडिया की बात करते हैं कहते हैं कि हंधुस्तान बदल गिया हंधुस्तान को नरेंद्र मोदी जी पीछे ले जा रहे हैं हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी जी नफरत फिला रहें गर फिला रहें और इससे देश का नुकसान होगा देश का फाइदा हो ही नहीं सकता फाइदा देश के दुश्मनों को होगा फाइदा चाइना को होगा फाइदा पाकिस्तान को होगा मगर हिंदुस्तान को नहीं होगा हिंदुस्तान में जितनी भी नफरत फैलेगी जितना करोज फैलेगा जितना डर फैलेगा उतना हिंदुस्तान कमजोर हो और पिछले आठ सालों में नरेंद्र मोधी जी ने हंदुस्तान को कमजोर करने का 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 किया जो हमारी आर्थिक शक्ती थी उसको खत्म किया बेरोजगारी चालिस साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में वो नरेंद्र मोदी जी की देन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या महंगाई से बेरोजगारी से नफरत से देश मद्बूत होता है क्या कौन सी दुनिया में नफरत बेरोजगारी महंगाई से देश मद्बूत होता है देश कमजोर होता है और नरेंद्र मौधीची और बीजेपी देश को कमजोर करने का काम करते हैं। Congress Party देश को जोड़ती हैं। हम नफरत मिटाते हैं, अटाते हैं। और जब नफरत मिटती है, खतम होती है, जब डर कम होता है, तब हिंदुस्तान देजी से आगे बढ़ता है। हमने ये करके दिखाया है, सानों करके दिखाया है। तो ये मैं आपको कहना चाता था, Congress कारे करता हो को मैं धन्यवाद करना चाता हूँ। आप हमारी विचारधारा के लिए लड़ते हो आप हिंदुस्तान के लिए लड़ते हो आप संविधान के लिए लड़ते हो आप अपना खून, अपना पजीना इस देश को देते हो मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ और आपको कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता ही देश को बचा सकता है कॉंग्रेस पार्टी के विचार धारा देश को प्रग्रती के पत्थ पे ला सकती है हमारे लिए सरकार ने जैसे मैंने कहा रास्ते बंद कर दिये पार्लिमंट का रास्ता बंद कर दिया सांसब में कॉंग्रेस पार्टी अविपक्ष के लोग भाशन करी ली सकते है वारा माई कॉप हो जाए और किसी भी मुद्धे पर हम चाइना के आखरमन पर बात करना चाहते हैं नहीं कर सकते बेरोजगारी के पर बात करना चाहते हैं नहीं कर सकते वो रस्ता बंद देगा जो हमारे इंस्टीटूुशन्स हैं चाहिए वो मीडिया हो चाहे वो election commission हो, judiciary हो मैंने का उन पर आक्रमन है, उन पर दवाव है तो हमारे लिए सब के सब रास्ते बंदे एक ही रास्ता बचा है और वो रास्ता हमें सबसे अच्छा लगता है जनता के बीच में जाकर सीधा जनता के बीच में जाकर जनता को जो देश की सच्चाई है वो बता और जो जनता के दिल में है उसको गेराई से सुनना और समझना इसलिए Congress Party भारत जोड़ो यात्रा शुरू कर रहे है आप सब दूर दूर से आए इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ जनता प्लूर से भारत आपको इसलिए Mire C 왜 वे वो भारत जो जा псих कि क organisation में हुआए कर दूर से जाए farmers